बरेली स्थित गांधी उद्ध्यान के बाहर बने स्टेंड से गुरुवार को सभी एंबुलेंसों को नगर निगम प्रशासन ने जबरन बाहर निकाल दिया जिसके बाद चालकों ने अपनी एंबुलेंसों को सडक पर लगा कर नगर निगम प्रशासन के खिलाप नारिवाज आजी करते हुए प्रदशन किया। लोग अपनों को छोने से कत्रा रहे थे, तब हम लोगों ने अपने परिवारों की चिंता किये बिना एम्बुलेंस से मरीजों को अस्पताल तक पहुँचाया। इसके बावजूद हमारी एम्बुलेंस के लिए पार्किंग की जगह तक नहीं दी जा रही। देखे हमें गौर्णमेंट की तरफ से एक फैजलिटी होती है कि हम जहां कहीं भी बाहर हाईवे पर जाते हैं तो हमसे गौर्णमेंट उसका टोल नहीं लेती है। गौर्णमेंट की वज़े से ना तो टोल देना पड़ता है हमको ना ही कोई एम्बुलेंस की पार्किंग देनी पड़ते हैं। लेकिन यहां पर पार्क करते हैं गाड़ी जिसका हमसे पैसा मांगा जा रहा है। बहुत सारे मरीज ऐसे आते हैं जो कि पैसे नहीं दे पाते हैं। उनको रास्ते में छोड़ते नहीं है उन्हें वहां तक छोड़ना पड़ता है। अपने पास से तेल भी लगता है, ठीक है, लेकिन उनको भी छोड़ते हैं, उस समय पर हमें कोई नहीं देने आता है पैसा, तो हमें फ्रीज होडने पड़ता है, ना, यह सब जो भी कुछ चल ला है, जो भी कुछ हो रहा है, वो गवागी गलत हो रहा है, आप क्या माम कर रहे ऐसे ख़ड़ी रही हैं, वैसे रहेंगी, और लोगों को हल्प ही होती है यहां से, दिक्कत ही आ रही है सर, हम कुराना काल में भी, वैसे भी हमने पूरी हल्प करते हैं, मजद करते हैं, हमारी गाड़ीं यह खड़ी होती थी थी, 5 साल से पिछले, अब चन्द लोग आए, म नगन निगम से मिश्टर सुनील हैं और भी कई लोग आए और हमारी गाड़ियां खदेल के रोट पर खड़ी करती हैं बोले अगर अंदर गाड़ी खड़ी करोगे यहां पर पारक पे तो 32,000 रुपए महीना दोगे पर गाड़ी अब हम लोग बताईए ट्रांसपोर्ट का ए बोले कोई लेशन नहीं आप घरी करते हो थीक है नहीं करते हो तो गाड़ी चैन करके हम नगनिकम ले जाएंगे तब आपकी गाड़ियों दस्वाक्त करेंगे मानी ओमेज गौतम जी से हमें इतना वो है कि हमारी गाड़ियों की खड़ी करने की इजाज़े दे दी जाए और ये एम्बूलेंस की कहीं उत्तर परदेश में कहीं भी कोई पार्किंग ने जाती है बस यही चाहते हैं